तो यहाँ पे हमने लिया है 32 इंच और यहाँ पे हमारा है 34 इंच। ये हमारा 34 है और ये हमने लिया है 32। तो इसका जो शेप है वो इस तरीके से आया। Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं राज और आप देख रहे हैं fashion maker YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो पे मैं आपको दिखाऊंगा एक fish cut skirt की कटिंग। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। अगर आपको fish cut cutting के बारे में कुछ भी डाउट्स है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो पे मैंने fish cut cutting के बारे में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दिया है, प्रैक्टिकली करके दिखाया है कि किस तरीके से आप एक fish cut cutting कर सकते हो बहुत ही डिटेल्स में। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सो गाइस, जैसे कि अभी वेडिंग सीजन चल रहा है और अगर आप कंफ्यूज हो कि आपको वेडिंग में क्या वेयर करना चाहिए तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा आप इस तरीके से ब्लेजर ले सकते हो। ये देखिए, मैंने एक सिंपल सा जीन्स पहना हुआ है और उसके ऊपर ये ब्लेजर लिया है। तो इसका फिटिंग आप देख सकते हो, ये बहुत ही मस्त फिटिंग है और ये आपको मिल जाएगा, मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया है। यहाँ पे आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन भी मिल जाएगा और सबसे खास बात है इसका जो प्राइस है ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस है। आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, आपको इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ऑफर के साथ ये देखने को मिलेगा। और इसका जो प्राइस है उसके हिसाब से इसका क्वालिटी एकदम एक नंबर है। मैं आपको ये सजेस्ट कर सकता हूँ, अगर आपको ब्लेजर लेना है तो आप इस टाइप का ब्लेजर ले सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे कलर ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाएगा। मैं यहाँ पे दो कलर ऑर्डर किया है, मैं आपको पहन के दिखाता हूँ। यहाँ पे आप दूसरा कलर भी देख सकते हो जो कि हमने नेवी ब्लू में लिया है, जो कि एकदम प्रोफेशनल लुक देता है। तो यहाँ पे मैंने दो ब्लेजर ऑर्डर किया था अमेजोन से। अगर आपको इसमें से कोई भी ब्लेजर पसंद आता है, अगर आप लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप उस लिंक के थ्रू जाते हो तो आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के एंड में। सो गाइस, अभी हम ये skirt का कटिंग करेंगे और यहाँ पे आपको देख के ही पता चल रहा होगा ये जो कट है इसका जो शेप है वो है फिश जैसा। तो ये जो skirt है इसको हम बोलते हैं fish cut और इसको हम कटिंग करेंगे अभी। और ये जो कटिंग होगा वो हम तीन कली में कटिंग करेंगे, ओके। और यहाँ पे इसका बेल्ट बनेगा और ये जो fish cut है इसका हमने मेजरमेंट यहाँ पे लिखा है। तो ये जो है ये लेंथ लिखा है हमने शॉर्ट कट में, ये हमारा लेंथ है 35 इंच का और इसका जो वेस्ट है वो है 32 इंच का और यहाँ पे इसका जो हिप्स है वो है 36 और ये जो नी राउंड है ये है 35 इंच। तो अभी हम इसका कटिंग देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने इसको कटिंग करने के लिए आपको जो है पेपर कटिंग करना पड़ेगा। इसको अगर आप डायरेक्ट फैब्रिक पे कटिंग करोगे तो आपको बहुत मुश्किल होगा। तो इसको कटिंग करने के लिए हमने ये पेपर लिया है और ये जो पेपर है इसको हमने फोल्ड करके रखा है, ओके। और अभी हम राइट साइड पे करेंगे एक सीधा मार्क, ये देखिए इस तरीके से ये हमने एक इंच छोड़ के यहाँ पे मार्क किया है, ओके। और अभी हम देखेंगे इसका लेंथ और यहाँ पे ये जो बेल्ट है ये आप देख सकते हो, ये जो बेल्ट है ये आपका बेल्ट बनेगा। ये जो बेल्ट बनेगा वो हमारा रहेगा दो इंच का ब्रॉड, ओके। दो इंच का जो चौड़ाई होता है उसका हमारा बेल्ट रहेगा। तो यहाँ पे हमको दो इंच जो है माइनस करना रहेगा। तो यहाँ से ये जो लाइन है ये देखिए, ये लाइन जो है ये गलत है, ये जो लाइन है यहाँ से हम दो इंच रखेंगे, दो इंच का हमारा बेल्ट बनेगा। उसके बाद हम सीधा आ जाएंगे लेंथ पे, ओके।
तो ये देखिए, ये हमने 35 इंच इसका लेंथ रखा है। तो ये दो इंच हमने यहाँ पे रखा है और ये दो इंच छोड़ते हुए हम नीचे आएंगे साढ़े नौ इंच पे। तो यहाँ पे बनेगा हमारा हिप्स लाइन। ये जो हिप्स लाइन है यहाँ पे बनेगा हमारा हिप्स लाइन, और ये जो पॉइंट नीचे जा रहा है यहाँ पे हमारा बनेगा नी लाइन। ओके, तो ये हमने साढ़े नौ इंच पे रखा है इसका हिप्स लाइन, और जो नी लेंथ बनेगा वो हमारा बनेगा 20.5 इंच पे। ओके, ये डिपेंड करता है आपका हाइट पे, ये डिपेंड करता है आपका हाइट पे, या तो जहाँ से हमारा जो लेंथ है वो स्टार्ट हो रहा है वहाँ से हमको मेज़रमेंट लेते टाइम पे उनका जो नी है वो हमको देखना पड़ेगा कि ये नी का जो लेंथ है वो कहाँ तक आ रहा है। ओके, तो हमने हमारा साइज़ के हिसाब से हमने 20.5 इंच पे हमने ये नी लेंथ रखा है। तो ये जो नी लेंथ है ये हमारा 20 और 22 के बीच में होता है, ये हाइट पे डिपेंड करता है। ओके, तो अभी हमको ये लाइन को इस तरीके से सीधा करना है, ये देखिए, और ये भी हमको इस तरीके से सीधा करना है, और जो हमने लेंथ के लिए रखा है इसको भी हम इस तरीके से सीधा करेंगे, ये देखिए। ओके, और यहाँ पे हमारा जो वेस्ट है वो है 32 इंच। तो 32 का जो शेप रहेगा वो हमारा यहाँ पे रहेगा, ये हो जाएगा 32। और ये जो नीचे वाला जो पार्ट रहेगा जहाँ से हमारा बेल्ट अटैच होगा यहाँ पे हमारा हो जाएगा 34। ओके, और ये बेल्ट कटिंग के ऊपर हमने एक वीडियो बना के रखा है, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो आपको पता रहेगा ये बेल्ट हम किस तरीके से कटिंग करते हैं। तो ये बेल्ट का जो शेप है, जो हमारा वेस्ट लाइन है, वो जो 32 का जो वेस्ट है वो हमारा ये ऊपर वाले पार्ट का है, और जहाँ से हम इसको अटैच करेंगे वहाँ पे हमारा बनेगा 34। तो अभी हमारा जो वेस्ट है वो है 34। तो 34 को हमको 4 से डिवाइड करना होगा। ओके, तो 34 को अगर हम 4 से डिवाइड करते हैं जो होता है हमारा 8.5 इंच। तो 8.5 इंच हम यहाँ पे रखेंगे। ओके, और हमारा जो हिप्स लाइन है वो है 36। तो ये हमारा बॉडी मेजरमेंट है। तो यहाँ पे हमारा जो हिप्स है वो है 36 इंच। तो यहाँ पे हम लूजिंग ऐड करेंगे, वो हम करेंगे 2 इंच पे। ओके, तो हो जाएगा हमारा 38 इंच, और 38 को हमको 4 से डिवाइड करना है, जो हो जाएगा हमारा 9.5 इंच। ओके, तो ये 9.5 इंच हमको यहाँ पे रखना है इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से। ओके, और हमारा जो नी राउंड है वो है 35 इंच। तो यहाँ पे भी हम 2 इंच का लूजिंग ऐड करेंगे, जो हो जाएगा हमारा 37। ओके, और इसको भी हमको 4 से डिवाइड करना होगा, जो हो जाएगा हमारा 9.25 इंच। ओके, तो यहाँ पे हमको 9.25 इंच पे यहाँ पे मार्क कर देना है, ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा वेस्ट लाइन है, ये हमारा हिप्स लाइन है और ये हमारा नी लाइन है। और अभी हमको यहाँ पे शेप लेना है। तो ये शेप लेने के लिए हमने ये शेप पट्टी का यूज़ किया है और इसको हम इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए, ये जो ज़्यादा शेप है उसको हम नीचे की साइड पे रखेंगे और ये ऊपर की साइड पे इस तरीके से रखेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और अभी हम इसको इस तरीके से घुमाएंगे और इसको हम ये नीचे के साइड पे लेके आएंगे, ये देखिए। और इसका जो शेप है वो हम इस तरीके से देंगे, ये देखिए। यहाँ पे आपका मेज़रमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपका मेज़रमेंट सही से है तो आप इसको और अच्छे से कर सकते हो। और अभी हम ये जो नी लेंथ है यहाँ से हम इस तरीके से बाहर की तरफ आ जाएंगे, ये देखिए इस तरीके से। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास फैब्रिक एक्स्ट्रा है, तो इसका हम लेंथ जो है वो थोड़ा हमें बड़ा कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने ये जो लेंथ है इसको थोड़ा बड़ा कर दिया, तो अभी हम ये लेंथ को फॉलो करेंगे। ओके, और इसको हम इस तरीके से सीधा कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो बॉडी मेजरमेंट से हमने इसका शेप ले लिया है और अभी हमको यहाँ पे इसको तीन कली में बनाना है, तो इसको हमको डिवाइड करना है तीन कली में। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो वेस्ट लाइन है वो है 8.5 इंच, इसको हम करेंगे आधा, तो ये हमारा हो जाएगा 4.25 इंच। ओके, यहाँ पे हमने ये कर दिया। तो ये जो मेजरमेंट हमारा आ रहा है ये 4.25 इंच, उसको हम यहाँ पे लेंगे इस तरीके से और यहाँ पे भी लेंगे इस तरीके से। ओके, और इसको हम करेंगे बिल्कुल सीधा, ये देखिए, ये देखिए। तो यहाँ पे हम ये सीधा भी कर सकते हैं और यहाँ पे हम ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे कि हमने ये जो वेस्ट लाइन है इसका हमने आधा किया है, तो ये जो हिप्स लाइन है इसका भी हम आधा ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे है 9.5 इंच, तो यहाँ पे हम इतना ले सकते हैं इसका आधा, और यहाँ पे इसका जो आधा होता है वो हमारा यहाँ पे होता है। ओके, तो अभी हम इसको इस तरीके से भी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, तो यहाँ पे हम दो शेप ले सकते हैं, एक तो ये सीधा वाला भी ले सकते हैं और ये वाला भी ले सकते हैं। तो ये वाला अगर हम लेंगे तो हमारा जो शेप है वो शेप में गली कटिंग होगा, और ये वाला अगर हम लेंगे तो ये हमारा स्ट्रेट रहेगा, बीच का जो कली रहेगा वो हमारा स्ट्रेट रहेगा। तो यहाँ पे हम दोनों फॉलो कर सकते हैं, लेकिन प्रोसेस यही रहेगा। ओके, तो ये देखिए, अगर मान लो कि मैं यहाँ पे ये वाला जो लाइन है इसको फॉलो करता हूँ, तो ये लाइन से हमको ये जो पार्ट है इसको हमको इस तरीके से जाना है। ये देखिए, ये इस तरीके से बाहर की साइड पे जाना है। ओके, और यहाँ पे ये जो लाइन रहेगा वो हम ये स्ट्रेट स्केल से करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमने कर दिया, ये आप देख सकते हो। ये लाइन को मैं कैंसिल कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप बीच वाले ये पैनल को देखोगे तो ये जो लाइन है ये बीच का ये एक कली बन रहा है। ओके, और अभी हमको ये साइड का एक कली चाहिए, तो यहाँ तक ये सही है। उसके बाद यहाँ से इसको इस तरीके से आना है, तो यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से मार्क करता हूँ। ये देखिए, ये जो पॉइंट है हम यहाँ पे आते हैं इस तरीके से, ये पॉइंट से हम यहाँ पे आएंगे। ये देखिए, ओके, ये इस तरीके से बनेगा। और अभी हमको इसको कटिंग किस तरीके से करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये आपको समझ में आया। और अभी हमको यहाँ पे इसका जो बेल्ट है उसके लिए शेप लेना है। तो ये देखिए, ये हमने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया था और अभी हमको ये शेप पट्टी यूज़ करना है और उसको हम इस तरीके से करेंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये पॉइंट को हमको मिलाना है और उसके बाद ये लाइन को इस तरीके से ड्रॉ करना है। ये देखिए, ये लाइन को यहाँ से ड्रॉ करना है। ये देखिए, तो ये साइड में पहले हमारा यहाँ पे था, अभी हमको ये बन रहा है। ओके, तो ये जो हिप, तो ये जो वेस्ट लाइन बनेगा यहाँ पे आपको शेप लेना है इस तरीके से। ये देखिए, अभी मैं आपको कटिंग करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो ये शेप आपको चाहिए इसका वेस्ट लाइन पे, ओके। और अभी मैं इसका साइड का कटिंग कर देता हूँ। ये देखिए, तो ये हमारा फिक्स मार्जिन पे कटिंग हो रहा है। जैसे हम फैब्रिक पे कटिंग करेंगे तो हमको यहाँ पे मार्जिन ऐड करके कटिंग करना है। ये देखिए, तो ये देखिए, ये हमने कट कर दिया है। और अभी हमको इसका नीचे का जो शेप है वो लेना है। उसके लिए हम ये वाले स्केल का यूज़ करेंगे। और ये देखिए, ये लाइन को हम मिलाएंगे और इसको इस तरीके से ऊपर की साइड पे लेके आएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये ऊपर की साइड पे लेके आना है और इसको भी कटिंग कर देता हूँ मैं। ये देखिए, ये देखिए, तो यहाँ पे ये सिंगल पार्ट में कटिंग हो गया है। और अभी हमको इसको कली में कन्वर्ट करना है, ओके। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो लाइन हम फॉलो कर रहे हैं इस लाइन से हम कटिंग करेंगे और यहाँ तक आएंगे। ये देखिए, तो यहाँ तक आने के बाद यहाँ पे हमारा दो पार्ट है साइड का, और एक पार्ट को हम नीचे रखेंगे और दूसरे एक पार्ट हम ऐसे ले लेंगे। और यहाँ से अभी हम एक सिंगल पार्ट को कटिंग करेंगे और ये इस तरीके से हम काट देंगे इसको। तो और इसको हमको निकाल देना है इस तरीके से। और अभी हम ये जो लाइन है इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे ये लाइन से, ओके। ये देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हो ये लाइन से हमने फोल्ड कर दिया है और यहाँ से हम इसको मार्क कर देंगे। ये देखिए, ओके। और इसको हम खोलेंगे इस तरीके से और ये जो लाइन हमने कट किया है यहाँ से, इसको हम इधर के साइड पे आ जाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा एक साइड का कली हो जाएगा, ओके। और ये हमने इस तरीके से फोल्ड किया है। तो ये देखिए, ये आपका बीच का एक कली है और ये हमारा साइड का कली है। और ये जॉइंट इस तरीके से होगा। ये देखिए, यहाँ से इस तरीके से जॉइंट होगा। उसके बाद ये जो कली है वो इस तरीके से जॉइंट होगा, ओके। और उसके बाद ये जब पहनोगे आप तो ये इस तरीके से ऊपर के साइड पाएंगे, ओके। ये देखिए इस तरीके से। और अभी हम इसका जो लेंथ है उसको मैं एडजस्ट करता हूँ। ये देखिए इस तरीके से। ये बीच में जो आपका पॉइंट बन रहा है, ये पॉइंट को आपको ख़त्म करना है। ये देखिए इस तरीके से। और इसको मैं इस तरीके से कट कर देता हूँ। तो ये देखिए इसका जो घेरा है वो कुछ इस तरीके से बनेगा। तो यहाँ पे हमारा ये सेंटर वाला पार्ट है और ये हमारा साइड वाला पार्ट है और ये इस तरीके से जॉइंट होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका शेप। और अभी हमको इसका जो बेल्ट है उसको कटिंग करना है, तो उसका भी हम कटिंग देख लेते हैं। तो उसके लिए हमको इस तरीके से एक पेपर लेना है। तो ये हमने एक पेपर को फोल्ड करके रखा है और उसके बाद आप इसको इस तरीके से रख के कटिंग कर सकते हो। ये देखिए, ये हमारा सेंटर वाला पार्ट है, इसको हमने इस तरीके से मिलाया और ये हमारा साइड वाला पार्ट है, इसको हमने इस तरीके से मिलाया, ओके। ये देखिए, और इसका जो लाइन है इसको मैं ड्रॉ कर लूँगा इस तरीके से। ये देखिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो शेप लाइन है वो हमने ले लिया है। ओके, इसको मैं हटा देता हूँ और उसके बाद हमको ऊपर के साइड पे आना है 2 इंच। ये देखिए 2 इंच, ये देखिए, और हमारा जो वेस्ट लाइन है वो है 32 इंच। तो यहाँ से हमको 32 का फोर्थ पार्ट लेना है जो होता है हमारा 8 इंच। ये देखिए, ये 8 इंच हम इस तरीके से मार्क करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने लिया है 32 इंच और यहाँ पे हमारा है 34 इंच। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए ये हमारा 34 है और ये हमने लिया है 32। ओके, उसके बाद इसका जो शेप है ये हमको यहाँ पे मिलाना चाहिए। ये देखिए ये इस तरीके से आएगा, ये देखिए। तो इसका जो शेप है वो इस तरीके से आया और यहाँ पे हमारा बना 32, यहाँ पे हमारा है 34। ओके, तो अभी मैं इसको कट कर देता हूँ। तो ये देखिए ये इसका बेल्ट है, ये हमने इस तरीके से कटिंग किया है और ये देखिए यहाँ पे ये इस तरीके से जॉइंट होगा, ये देखिए। सो गाइज आई होप आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है और आपको समझ में आ गया है कि इसको हमने किस तरीके से कटिंग किया है। और अगर आपको कुछ भी डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही फैशन डिजाइन से रिलेटेड बहुत सारे ट्यूटोरियल वीडियो लाते रहता हूँ। और अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हो मेरे चैनल पर तो मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हो जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल बना हुआ है। और अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हो तो Instagram का आईडी आपको यहाँ पे दिख रहा है, या फिर मेरे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। और गाइज एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ आने वाला है, मैं बना रहा हूँ मेरा एक कोर्स जो कि आपको मेरा एप्लीकेशन पे देखने को मिल जाएगा। सो आप लोग रेडी रहना मेरा कोर्स के लिए, क्योंकि बहुत सारे चीज़ें आने वाला है और बहुत सारे चीज़ एक्सपोज होने वाला है। सो गाइज मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.